दियार स्टूडेंट्स आज हम जो सब्जेक्ट है आपका 2004 फंडमेंटल ओफ एलेक्ट्रिकल एन एलेक्रोनिक्स एंजिनेरिंग उसमें जो यूनिट 2 है ओबर व्यू ओफ बेसिक एनालोग एंड डिजितल एलेक्रोनिक्स उसमें से कुछ पार्ट आपका अभी रिमोग कर द एक्टिविटी एन 2.4 जो टॉपिक है एक्टिव पंफोनेंट्स एयर अप्लिकेशन तो यह पार्ट आपका रिमोग कर दिया गया है तो अब मैंस में आपको 2.1, 2.2 आपको करा चुकी हूं तो लास्ट टॉपिक इसमें बच रहा है 2.5 क्योंकि 2.3 एन 2.4 आपका असलेप स्सक्राइब के बारे में हम पढ़ेंगे आज तो पहले बात करते हैं हम लोग विङटस की तो लोजिक a bew bei येटी के सरब्सक्राइब ईयर जै कि जिसमें लोगिकर बनाए जाते हैं विसे मृस्थम लोजिकल के च्चों ओறे हैं जो सबसे common logic gates होते हैं वो होते हैं and gate, or gate और not gate इनके अलावा nand gate और nor gate भी होते हैं जो कि universal gate कहला जाते हैं क्यों क्योंकि nand gate और nor gate की help से हम दूसरे gates भी बना सकते हैं जैसे nand gate की help से end gate भी बना सकते हैं nand gate की help से हम or gate भी बना सकते हैं और ऐसा ही हम Noor Gate के साथ भी कर सकते हैं कि Noor Gate की हैसे हम and gate or gate और not gate बना सकते हैं इसलिए ही इन दोनों gates को हम Universal gate करते हैं इसके अलावा or logical gates भी होते हैं जैसे exclusive or gate और exclusive nor gate जिसे हम basic geats जैसे and or not इन की help से बनाते हैं तो basically जो gates है, seven types के है and gate, or gate, not gate, nand gate, nor gate exclusive and exclusive, not, तो इस तरह से total seven gates हैं जिसमें nand gate, nor gate को हम universal gate कहते हैं, तो अब हम इसमें एक एक gates के बारे में आके पढ़ेंगे देखें जैसा मैंने आपको बताया यह साथ gate है और and not nand nor exclusive or और एक और होता है exclusive nor gate जिसमें से नand और नोर को हम क्या कहते है यूनिवर्सल गेट यह आप धिहान रखना क्योंकि यह पूशन ऐसे ही आ सकता है कि जैसे नand gate के हल से not gate बनाईए यह नand gate के हल से end gate बनाईए या nor gate के हल से not gate बनाईए तो ऐसा भी questions आपके एक्जाम में पुछड़ा सकता है तो अब हम इन gates के बारे में logic gates के बारे में पढ़ेगी सबसे पहले बात हम करते हैm ओर gate की ओर gate जो है यह है logical addition perform करता है मतलब दो यह gate उससे हम, jo output में आता है वह दो inputs का sum आता है मतलब यह logical addition perform करता है These gate इसे हम what bet कहते हैं इससे two input for example हम ले रहे है एए है एक input और एक है B तो दो input हो गए A और B और output अगर हम Y consider कर गए है तो इसका answer आएगा Y वेराबर से A plus B और इसके लावा अगर दो से ज्यादा input है पर एक्जामपल A, B, C, D तो और gate का output जाएगा हो एगा A plus B plus C plus D etc जितनी भी inputs है उन सब का logical addition हो जाएगा अब यहां पर यह जो और gate है उसका symbol यह शो किया हुआ है इस तरह से होता है यह और gate इसमें यहां input side में A और D दो input लगा रखे है और यह output है वदब यह 2 input और A के output Y बराबर से A plus B शो किया रहा है तो यह एक symbol है logical इस और gate का अब यह इसका characteristic equation ना रखिया है Y बराबर से A plus B जो कि अभी हमने बताया कि एडिशन परफॉर्म करता है तो इसी characteristic equation हो गई Y बराबर से A plus B और इसमें जो truth table बनाई होई है truth table का मनले होता है कि अगर A पर input क्या है 0 है या 1 है और B पर input 0 है या 1 है तो इसके सबसा output हमारा क्या perform होगा अब देखते हम यहां पर A और B जैसे input दोनों side में 0 0 है तो Y बराबर से क्या आएगा 0, output भी 0 है अगर A पर 0 और B पर 1 है तो output में क्या आजाएगा 1 ऐसे ही A पर input 1 और B पर 0 है तो output में आजाएगा 1 और A और B दोनों पर input 1 1 है तो output में आजाएगा Y बराबर से 1 तो दोनों high input है तो output में भी high आजाएगा और अगर एक भी high है तो भी output में high आएगा और अगर दोनों input low है तो output में low आएगा तो यह है or gate की truth table इसके बाद next जम पहते हैं end gate अभी हमने देखा or gate को अन सा logical function perform करता है or gate logical function perform करता है addition का और end gate जो है वो multiplication का logical function perform करता है मतलब end gate के थूँ multiplication कर सकते हैं तो जैसे example A और B दो input हैं तो यहाँ पे end gate का output आएगा A into B यहाँ पे into को dot से शो करते हैं तो dot denote करते हैं यहाँ पे end operation को तो Y वराबर से A dot B अब हम इसके symbols के बारे में बाद करें तो इसका symbol इस तरह से होता है यहाँ पे यह symbol इसका इस तरह से बना होता है और gate का थोड़ा कर भी shape होता है आगे से भी और इदर से भी इसमें आगे straight line होती है और पीछ से भी shape है तो यह दो input है A और B तो output में आगया बारे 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 से A dot B तो यह multiplication वाला function प्रप्रों करता है अब यहाँ पे इसकी truth table बनाई होई है जिसे दोनों input 00 है मुदब दोनों side में input में 0 है मुदब low input है तो output भी low होगा अगर A 0 B 1 है तो 0 into 1 भी 0 होगा A 1 है B 0 है तो 1 into 0 भी 0 होगा और दोनों input high high है 1 1 है तो 1 into 1 भी क्या हो जाएगा 1 इस तरह से यह end rate की truth table है और इसकी characteristic equation अगर पूशी जाए तो क्या लिखेंगे 5 बड़ाबर से A dot B next हम पढ़ते हैं note gate note gate देखिए क्या होता है यह inversion होता है मतलब अगर कोई input हमारे पास जो आ रहा है अगर वो 1 है तो output में note gate 0 हो करेगा और अगर कोई input हमारे पास 0 है तो note gate का output हो जाएगा 1 मतलब inversion हो जाता है या फिर हम कहा देख कॉंपलिमेंटेशन हो जाता है मतलब opposite हो जाता है तो इस gate का जो main purpose है वो ही होता है opposite logic level अगर हमें चाहिए तो इस gate को use मेते हैं देखिए इसका symbol जो है वो इस तरह से यह एक single input वाला gate होता है जैसे कि यह a आगया और यह इसका symbol है तो y बड़ागर से a bar a bar का मतलब यहां पर यह है कि inversion हो रहा है जैसे input में a 0 है तो output में आजाएगा 1 और input में a 1 है तो output में आजाएगा 0 तो यह most common gate थे तीन end gate, और gate और note gate इसके बाद हम universal gate के बारे में पढ़ते हैं तो universal gate में पहले आता है जैसे nand gate nand gate जो है अगर हम इसको पूरा इसका पढ़े तो इसको कहेंगे note plus end मतलब जो end gate है उसका inversion जैसे यह end gate बना दिया पहले हमने इसके आगे हाँ पे note लगा दिया, मतलब inversion होता है जैसे note gate होगा एक तरह से तो end gate का note बना दे हम तो वो कहला जाता है हमारा nand gate, तो इसके लिए मतलब होता यह यह है कि कौन सा function का करता है, multiplication, but multiplication करने के बाद भी उसका inversion कर देता है तो यह a, b का बार तो इसकी characteristic equation मनेगी y और अबर से a, b का उपर फुल बार, right अब इसकी truth table के बारे में बात करें तो जैसे a और b दोना 0, 0 है तो output में क्या आएगा 0 पर उसका बार हो जाएगा 0 का तो 1 आजाएगा फिर 0 into 1 भी 0 हुआ तो 0 का बार क्या आजाएगा 1 1 into 0 तो 0 हुआ उसका बार बना गया 1 into 1 हुआ फिर उसका बार क्या आजाएगा 0 तो यह हो गई nand gate की truth table इसके बाद दूसरा जो gate है वो है नोर gate ये भी एक universal gate है नोर, नोर का मतलब क्या हुआ note plus or, or gate बनाके अगर हम उसका इंवर्जन कर दे तो वो कहलाएगा हमारा नोर gate तो देखिए जैसे ये symbol में आपको दिख रहा है ये और gate है और इसके आगे note लगा दिया तो यह हो गया नोर gate तो यह भी logical function पर फोंड करेगा क्या कौन सा addition हो ला कि ये वाई बराबर से a plus b फिर उस पूरे का whole बार कर दे तो वो कहलाएगा हमारा नोर gate तो यहाँ पर देख सकते हैं आप टेबल में a और b जैसे 00 तो 0 प्लस 00 हो गया फिर इसका बार कर देंगे तो क्या जाएगा फिर 0 प्लस 1 क्या हो जाएगा 1 बार क्या में गया जाएगा इसके बाहर आते हैं जैसे exclusive और गेट की बात करें हम exclusive और गेट में क्या होगा input दो या दो से ज़्यादा हो सकते हैं और output आपका एक ही होगा अब यहाँ पर यह और गेट जो है पहले हम और गेट बनाते हैं पर इसके आगे ये एक line कीज़ेते हैं तो ये इसका symbol है exclusive overgate का, ये high state gate होता है, तो अगर हम इसके characteristic equation के बारे हम बात करें, तो ये a plus b तो लिखते हैं, अब प्लस में हम plus को एक circle में denote करते हैं हाँ पर, वो ही कहलाता है exclusive overgate, अब a plus b और ये plus जो है circle में, इसका मतलब क्या होता ह है, इसका मतलब होता है, जैसे a b plus a b का bar plus a bar b, ये अभी आपको याद करें न, आपके syllabus में से, इसमें ज़्यादा boolean expressions नहीं हैं, तो मैं अभी आपको बता देते हूं, ये a plus b, जो plus circle में लग रहा है, इस boolean expression का मतलब क्या है, तो इसका मतलब होता है y बराबर से a b का bar, सि आपके सुनिए y बराबर से a b bar plus a bar b, तो अब आप इसको अगर solve करोगे न, तो ये truth table आपको समझ में आ जाएगी, देखिए, अब करें हम a b का bar, into में तो क्या होगे a 0, और b का bar क्या होगे, 1 तो 0 होगा, फिर plus a bar b, तो भी a 0 होगा, तो 0 प्लस 0 क्या जाएगा, 0, अब करे a bar b, तो 0 into 0 होगा, फिर a bar b करें 1 into 1, ठीक है, तो 1 आगे, आप इसको सम होगा 1, तो आप एक बर ये equation सुन लेजिए, और फिर इसके बार सो करके देखना, तो ये आपको समझ में आ जाएगा, देखिए, a plus, plus किसमें है, circle में, फिर b, इसका मतला होगा, a का bar b, into में, plus a into b bar, तो ये हो जाएगा आपका इस तरह से, इसको solve कर सकते हैं, तो ये थिया आपके gates थे, and gate, not gate, or gate, land gate, nor gate, और exclusive or gate, इसके लावा आपके slaves में एक number systems का or है, तो भी मैं आपको बता देती हूँ, number system में क्या है आपका, जिसे binary system का है only, तो binary system क्या होता है, जिसे आपके तक हम जाते है, decimal number system के वारे में, तो पहले बात करें कि number system होता क्या है, देखें, number system क्या होता है, जो numeric value, या पर हों के दे, quantity को represent करी सिर्फ, जो system, हाना, different, different symbol use करके, तो उसे क्या कहते है, हम number system, मतलब वो system जिसमें सिर्फ numeric value ही represent हो, तो उसे number system कहते है, अब decimal number system क्या होता है, decimal number system को होता है, जिसका base 10 होता है, मतलब इसमें सिर्फ 0 से 9 तक की digit होती है, ये सिर्फ 0 से 9 तक की digit को use करता है, वो कहाराता है, आपका decimal number system अब यह पुछता है BASE या REDICS मतलब क्या होता है BASE YA RIDICS का worrying होता है क्या होता है Number of DiZIT सिस्टम में जो Wool Kitchen में Number ऋब दिजयरा है उससे BASE Aire Redix कहते हैं जैसे कि आज हम सब्चार आज हम B antsy नमबर इस्टम कर अब बारे में पढ़ते ह् कि पुछ लिए कि इतने digit आ रही है, सब 0 और 1 दो ही digit आ रही है, तो इसलिए इसका base हो जाएगा 2 अब binary number system को हम कैसे लिखते हैं, जैसे for example यह कोई question है, 1 0 1 0 क्योंकि इसमें 2 quantity होती है 2 digit होती है, तो 0 या 1 तो अगर example के लिए हम ले रहे हैं, 1 0 1 0 तो इसके साथ में bracket में यहाँ पर नीचे जो है, दो लिख देते हैं, तो 2 का मैं कि यहाँ पर क्या होता है, इसका base होता है ठीक है, जैसे base कहने या redix कहने तो binary number system को हमेशा इस तरह से लिखा जाता है, जो भी values है वो, और फिर bracket में नीचे के side, base लगा देते हैं 2, अब यहाँ पर यह है कि कौन से decimal number को किस binary number से represent कैसे करते हैं, तो यह table में बनाया हुआ है, देखें, यहाँ से शुरू करते हैं, हमसर से पहले 0, कोई decimal number है, तो उसका binary क्या होगा, 0 अब 1 है, तो उसका 1 हो जाएगा right, अब 2 है अब यहाँ से शुरू होते हैं, 2 है तो उसका लिखते हैं, हम यहाँ पर 0 one right, बला बन 0 गया 3 को लिखते हैं, फिर यहाँ से शुरू हो जुरू करें 1 one, फिर 4 को लिखते हैं यहाँ से 001, एक ओर digit बढ़ गई, ठिर 5 को लिखेंगे 101 101 राइट फिर 6 को लिखेंगे 110 फिर 7 को लिखेंगे 1111 7 तब हो गई सारे डिजिट 1 फिर अब 8 के लिए 4 डिजिट वाला नंबर हो जाएगा 10 000 9 के लिए कई आ जाएगा 1001 फिर 10 के लिए 12 आप 12 के लिए कई आजाएगा 1100 13 के लिए 1101 14, आप इनको ध्यान से यहdle पर पर करें तो इधर से बाद करें तो पहला नंबर इदर से दर फिर इंक के बाद करें तो दूसर नंबर हो गएर opted तीसरे पर बढ़ेंगे, ऐसे 20, 21, 22, 23, यहाँ पर आप देख सकते हैं, 23 तब होगा, फिर ऐसे ही 24, 25, चलेंगे हम, तो इस तरह से हम आगे इसको देख सकते हैं, अब आता है important point की decimal number को अगर हम कैसे convert करें, binary number में, ठीक है, तो जैसे 21, तो यह number है, यह decimal number है, 21, इसको binary number में हमें represent करना है, तो उसके लिए क्या, कैसे करते हैं, तो देखें, उसके क्या step है, सबसे पहले 21 लेको, फिर 2 से divide करो, तो 2 से divide करा, तो 10 आगया, 2 एक कम 2, और यह 0, फिर यहाँ पर remainder क्या बचा, 1 बचा, फिर वापिस से 2 से divide करे, 2 बचा, 2 बचा, 2 बचा, 10, तो कुछ नहीं बचा, तो 0 remainder, फिर 5 को करे, 2 से, 2 बचा, 4, फिर वापिस से 1 remainder बचा, फिर 2 बचा, फिर 2 बचा, 1, फिर 0 remainder बचा, यह कब तक divide करते रहेंगे, जब तक 2 से कम ना आ जाए, जैसे यह 2 से कम आया, आप इसको divide नहीं कर सकते, तो यह फिर stop कर जाएंगे, फिर इधर से हम पढ़ना शुरू करेंगे, यहां से, जहां remainder 2 से कम हो गया, तो 1 आ गया, तो यहां से पढ़ना शुरू करेंगे, 10101, यह answer हो जाएगा, नीचे से उपर पढ़ेंगे, from bottom to top, तो हमारा answer आ जाएगा, और साथ में bracket में इसको हम लिख दें तो यह हो जाएगा हमारा, ठीक है, एक और example अभी हम लेते हैं, तो यह था हमारा 21, जो decimal number था, उसको हमने binary number में convert कर दिया, सिर्फ डिवाइट करना है, और remainder लिखना है, और कब तक डिवाइट करना है, जब तक की 2 से कमनी आ जाए, अब इसके 31 है, इसको आप डिवाइट कर यह अपके लिएक assignment है, ठीक है, तो यह assignment में पहला question दे रही हो, मैं आपको 31 number है, decimal number इसको binary में convert करना, और देखना answer यह आना चाहिए, यह जो लिखा हुआ है, उसको convert करके देखना, 2 से divide करते जाना, और कब तक करो कि जब तक 2 से कमनी आ जाए, number, और फिर reminder साथ साथ लिखत जाओगे, और पर bottom से top में जब लिखोगे, तो answer यह आना चाहिए, ठीक है, तो यह first question है, आपके assignment का, अब दूसरा है, अगर जिसे one, अब उल्टा करें अगर हम, अब हमारे पास क्या है कि binary number है, और decimal number में पूच रहा है, answer, यह दो ही questions आ सकते हैं, या तो decimal से binary, या binary से decimal, त ठीक है, और bottom से top में पढ़ लिए, हमारे पास answer आ गया, अब next है, binary number से decimal number में conversion कैसे करते हैं, तो जैसे माल लिजेए, यह कोई value दे रखी है, 11101 की binary number में, इसको decimal number देखना है, कितना है, तो कैसे करेंगे, हम इधर से शुरू करेंगे, last से, ठीक है, तो last वाला number लिखा 1, क् तो 2 की power 0 से शुरू करेंगे, ठीक है, फिर bracket में एक लिए, फिर plus, फिर next number के है, हमारा 0, तो 0 into 2 की power 1, फिर plus, फिर next number के है, हमारे पास 1, तो 1 into 2 की power 2, फिर plus, फिर next number के है, हमारे पास 1, तो 1 into 2 की power 3, फिर plus, फिर last number के है, 1, 1 into 2 की power 4, इन सब का sum, तो 2 की power 0 क्या हो गया, 1, तो 1 into 1, 2 की पावर 1, 2 हो गया, into 0, 2 की पावर 2, 4 हो गया, 2 की पावर 3, 8 हो गया, 2 की पावर 4, 16 हो गया, तो 16 प्लस 8, प्लस 4, प्लस 0, प्लस 1, कितना आगे, 39, तो answer होगा हमारा, यह जो binary number था, यह कितनी decimal number के पराबर है, 29, और इसको यहाँ पे base लिख देंगे 10, तो यह हो जाएगा हमारा binary से decimal number, अब यह आपको मैं दूसरा दे रहे हूँ, यह activity, वहलब यह दूसरा question है assignment का, 11011, यह binary number है, इसको decimal number में convert करना है, और देखना answer यह आना चाहिए, 27 number, तो यह दो questions दे रहे हूँ, मैं assignment के, एक तो यह वाला question है, 11011, यह binary number है, इसको decimal में convert करना है, वापिस देख लो आप, और एक बनी question दिया है, आपको यह वाला, कि जो 31 decimal number है, इसको binary number में कैसे convert करना है, तो यह दो questions है, यह दोनों questions आप मुझे, कब तक करके देदोगे, आप मुझे, सिर्फ दो ही question है, तो मुझे Monday तक submit करा दो, और कहां पर submit करना है, यह मैं mail ID लिख दूँगे आपको, अभी WhatsApp message में, ठीक है, तो यह assignment आपका, पहला माना जाएगा, इसमें, ठीक है, यह करके complete करके मुझे देदा, और अगर कोई हो, डाउट वो, इस lecture के बारें में, तो आप मुझे WhatsApp पर message कर सकते हो, तो यह हमारी आज, जो second unit है, वो complete हो गई है, क्योंकि उसमें से specific, यही part रह गया था, 2.4 जो topic है, बोलन, algebra वाला, जिसमें gates और number system थी, number system में से आपके binary और decimal number system ही है, syllabus में, तो यह दोने में आपको complete करा दिये, अब कुछ हो और doubt हो, तो आप मुझे से message में पूछ सकते हो, तो यह आपकी unit 2 Thank you